Hello everyone and welcome to instant biology by doctor Neelabh. मैं फिर से आ गया हूं आपके बीच में एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने के लिए। मैं आज बात करने वाला हूं कई सारी पोजीशंस जो कि नोटिफाई हुई हैं डीआरडीओ की तरफ से। डीआरडीओ के बारे में आपको पता ही होगा कि defence research and development organisation है डीआरडीओ, हमारे देश की एक बहुत ही प्रेस्टिजियस ऑर्गेनाइजेशन है और इसके अंडर में आता है एक research institute, defence institute of high altitude research. इसको डीहार भी बोलते हैं, डी I H A R. तो डीआरडीओ की तरफ से नोटिफिकेशन आया है डीहार के अंडर में काम करने के लिए और थर्टीन पोजीशंस आई हुई हैं। यहाँ पे जो सैलरी है वो बिल्कुल जेआरएफ के तरीके से मिल रही है और इसके बाद यहाँ पे आप पीएचडी के लिए भी इनरोल कर सकते हैं कुछ पोजीशंस में, तो ये भी ऑप्शन है। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है। मुझे लगता है कि आप सभी जो भी एस्पायरेंट्स हैं उनके लिए ये काफ़ी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी हो सकता है अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट कर रहे हैं। तो बिना देर किए हुए आपको सारी चीज़ें दे बताता हूँ। बस आपसे एक पहले रिक्वेस्ट है कि अगर इस चैनल पे दिया जाने वाला कंटेंट आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इससे हमें कंटिन्यूअस मोटिवेशन मिलता है कि हम आपके लिए और बेहतर कंटेंट लेके आ सकें। तो वीडियो शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें हाईलाइट कर दी हैं। अब डीहार का जो मोटिव है वो क्या है कि nutrition, health, energy security troops को प्रोवाइड करना जो हाई एल्टीट्यूड एरिया पे तैनात हैं। तो अब देखते हैं कि कौन-कौन सी पोजीशंस यहाँ पे निकली हुई हैं। तो देखिए जेआरएफ की अगर मैं बात करूँ तो थर्टीन पोजीशंस निकली हुई हैं, जिसमें कि सबसे ज़्यादा पोजीशंस जो है, फाइव पोजीशंस जो है वो animal science, veterinary science, zoology, biotechnology, biochemistry, microbiology, immunology के सब्जेक्ट्स पे निकली हुई हैं। इसके बाद दो पोस्ट जो हैं वो बॉटनी और एनवायरमेंटल साइंसेज के लिए हैं, दो पोस्ट एग्रीकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर के लिए हैं। आप देख पा रहे होंगे कि इन पोजीशंस के ऊपर एस्ट्रिक मार्क नहीं है और इन पोजीशंस के ऊपर एस्ट्रिक मार्क है। नीचे देखते हैं एक पोजीशन हॉर्टिकल्चर और ओलेरिकल्चर है या एग्रीकल्चर, एग्रोनॉमी, और यहाँ पे एक पोस्ट बॉटनी की और दो पोस्ट microbiology की हैं। अब देखिए अगर मैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करूं, अगर आपके पास एमएससी या एमवीएससी है फर्स्ट डिवीजन में और नेट क्वालिफिकेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या आपके पास एमटेक हो तो अगर आपके पास एमटेक है, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन आपने कर रखा है, एमटेक कर रखा है, तो आपको नेट क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे एस्ट्रिक मार्क और नॉन एस्ट्रिक मार्क का क्या मतलब है। नॉन एस्ट्रिक मार्क का मतलब ये हो गया कि ऐसी पोजीशंस जिनमें आगे पीएचडी में रजिस्टर करने का ऑप्शन है, और स्टार मार्क या एस्ट्रिक मार्क जिस पोजीशन पे दिया हुआ है, यानी कि ये लास्ट की जो तीन पोजीशंस हैं, तीन जो यहाँ पे एक पोजीशन ये, एक ये और दो पोजीशन ये हैं, तो दो एक तीन एक चार, टोटल मिलाकर के फोर पोजीशंस में एस्ट्रिक मार्क है। इनमें आप पीएचडी में आगे चल करके रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। यही चीज़ लिखी हुई will not be considered, तो स्टार मार्क जहाँ पे है, candidates will not be considered for PhD registration during their tenure of fellowship.
अगर मैं एक और पोजीशन की बात करूँ तो यहाँ पे आर ए के बारे में भी निकला हुआ है। यहाँ पे PhD in agriculture extension ये होना चाहिए आपके पास, और यहाँ पे एक पोजीशन एडवर्टाइज है। नेक्स्ट अगर बात करें तो अपर एज लिमिट जो है वो 28 ईयर्स की है और 35 इयर्स दिया हुआ है आर ए के लिए, 28 इयर्स जो है वो जे आर एफ के लिए दिया हुआ है। तो ये वॉक इन इंटरव्यू होगा और relaxable for S C, S T and O B C candidates as per government of India orders. अगर मैं बात कर रहा हूँ जे आर एफ के लिए तो स्टाइपेंड कितना मिल रहा है, 37,000 प्लस एच आर ए मिल रहा है। इनिशियली 2 साल के लिए मिलेगा और उसके बाद अपग्रेडेशन कर दिया जाएगा इसका। अगर मैं आर ए के बारे में बात करूँ तो मैक्सिमम याद रखिएगा कि ये पूरा जो मैक्सिमम पीरियड है ये 5 साल का दिया हुआ है। अब मैं अगर बात करूँ तो आर ए के बारे में stipend of 67,000 plus H R A है ये, और for a maximum period of 2 years, 2 साल के लिए ये है। ठीक, नेक्स्ट आ जाता हूँ तो सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पे क्या है, तो 1000 आवर्स पे यानी कि सुबह 10 बजे 15 फरवरी 2024 को आपको वॉक इन इंटरव्यू के लिए जाना है। डिहार बेस लैब कहाँ पे है, ये चंडीगढ़ के अंदर है, तो ये पूरा एड्रेस दिया हुआ है, इस एड्रेस पे आप जा सकते हैं। क्या क्या लेकर के जाना है, आपका सर्टिफिकेट जिसमें आपका डेट ऑफ बर्थ लिखा हो, एसेंशियल क्वालिफिकेशन की डिटेल्स आपके पास होनी चाहिए, दैट मीन्स आपके पास जितने भी आपका, अ, सर्टिफिकेट्स हैं, जितनी भी डिग्रीज़ हैं उनको लेकर के जाना है ओरिजिनल, और एक सेल्फ अटेस्टेड कॉपी भी। इसके अलावा बायोडाटा लेकर के जाना है, और इसके अलावा आपको जो भी आप अगर आर ए, अ, के लिए अप्लाई किए हुए हैं तो जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके पास सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं आर ए की पोजीशन के लिए तो उसको भी लेकर के जाना है। तो इनिशियली सबसे पहले तो जो भी कैंडिडेट्स आएंगे उनकी स्क्रीनिंग होगी और स्क्रीनिंग के बाद उनको इंटरव्यू फेस करना होगा उसी दिन। तो ये सारी डिटेल्स हो गई। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ तो, अ, कोई भी क्वेरी या कोई भी क्लैरिफिकेशन अगर आपको चाहिए तो ये टेलीफोन नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, इस टेलीफोन नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं ड्यूरिंग ऑफिस आवर्स या वर्किंग डेज़ में। ठीक, तो ये सारी की सारी डिटेल्स हो गई। फ़ोन नंबर मैंने आपको बता ही दिया है। उम्मीद है ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रही होगी। डीआरडीओ बहुत ही प्रेस्टिजियस ऑर्गेनाइजेशन है, अगर आपको यहाँ पे मौका मिलता है काम करने का तो बहुत अच्छा हो जाएगा। तो उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो उसे ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much and have a good day.